तू ही सागे, तू ही सागे है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा पाधर एटले पीता, पीता एटले अधिपती, जे धरा आगे तेने अधिपती कहवा है कुटुम लान्धारी संस्था नो एक पालक, रक्षक, चालक ते पीता पत्नी, दिकरा, दिकरी ने संदेश, उपदेश, औने आदेश पन आपी शके ते उमान उपात्र ते पीता कुटुम जो संस्था होई तो पीता ते संस्था नो बड़ो जो के शास्त्रो यहुँ नोंदे छे के पिता पनू ए प्राक्रुतिक बाबत नथी ते संस्था किया छे फ्यूचरोलोजी एवु भाँखे छे के पित्रुत्व काल क्रमे नष्ट थे यशे कारण एक समय हतो के जारे पीता शब्द पन्न हतो वर्षो सुदी मानव जात पित्रुत्व वगर जीवी छे तेना अधारो जुना पूराणा ग्रन्थोमा मोजुद छे विचित्र लागे विवाद छे ना पिता वगर बालकने कल्पना थाई शक्ति नथी न कठी इंचे आ सत्य गड़े उतार्वूं पणा जूठू तो नथी शुरुती औने स्मृती पण आवाद नी साक्षी पूरागे छे कड़वू लागे तेवू तथ्य ए छे के अंकल एटले के काका शब्द फाधर के पिता शब्द करता घणो पूराणों छे कारण मात्रू प्रधानतानों पीचो पित्रुत्व एक खरे जखे समाजमा माता हति पन पिता कोंड ते जाणमन नहो यव बनतु माता बनती स्त्री घणा लोकोने मलती भड़ती उने ओगलती तेमा ती कोई तेना संतान नू कारण बनी रहतूं पन ते कोण तेना जवाब न मड़तों तेथी माताना बालक ने का का हता पिता न हता एम कहें छें के ज्यार्थी प्राइवेट प्रॉपटी एकले के अंगत मिलकत नी संकल्पना आवी त्यार्थी पिता नी ओड़क जरूरी बनी पिता शब्द तेथी अधिपती के मालिक जेवा अर्थ नो एसास करावे छे पेला सग्लू सयारू हतूं सांजा चुला भी था और सुख दुख भी सबके थे वसंत सेना जिविक गणी का पन सव नुपात रहतूं पन समय जता मारूं के तारूं थवा लाग्यूं आ अने आटलू मारूं एटले के हूं एनो मालिक तेमा थी चिन्ता जन्मी क्या मारूं पन मारा गया पची कोनूं मारा संतान नुने तो मारू पोतानू संतान कयूं उंतों अंकल छूं फादर न थी मारी संपत्ती मारा बालक ने मले एक ते माठे मारे पिता बनू जरूरी छे हूं कोनों पिता ते नक्की करवा माठे पत्नी पन मारी होवी जोईए अने तेनों संतान मारू होवू जोईए बस आम फादर शब्द प्रवेश्यो प्राइवेट प्रोपर्टी नी पाचल पाचल आ बालक आ पत्नी द्वारा आ पत्नी नुझ छे तेवों चोक्कस करवा पत्नी तो पत्नी बने त्यारे वर्जिन होवी जोई ये तेवों ख्याल अधाज समाज मां स्विक्रूत बन्यों आ मारू बालक मारी मिलकत नुझ वारस बनी रहे शे एवों प्रस्थापित करवांस्त्रियों पर वर्जी नीटी एटले के कुवारा पनुझ ठोकी बेसार भामां आविऊ आवोसार से जे तार्वी लेवामा आवे हो छे फादरे अंकत संपत्ती मिलकत ने कारणे पितापनुँ प्राप्त करवा समाज पर पत्नी पर संतान पर पोतानो अधिकार आरी ते अजान का स्थापि दिदो कोईस्त्री मातादंबने त्या सुधीते पूर्ण नथी एवो हिंदु शास्त्रो जणावे छे पने वो पूर्ष माटे केवायू नथी पूर्षनी पूर्णतानो आधार तेनू पित्रुत्व नथी एन और थे थयो के पित्रुत्व ए अकस्माज छे ए पिता होए के पिता न होए छत्ताए पूर्षत्व धरावे छे कशूज गुमाव्या वगर पिता थै शकाई छे पन मात्रुत्व प्राप्त करवा पाचर पुषकल बाबतो समर्पित करवी पड़े छे आम सर्जाई छे कुटु मिलामनी सामाजिक व्यवस्ता ए व्यवस्तानो मालिक छे पिता ए व्यवस्तानी स्थापक छे माता अने तेना उपभोगता हो छे संतानो आ व्यवस्तानी दरेक आगरनी कडिमा एक पिता होई छे एक माता होई छे अने ते सगलू एक जरूर यातना तांतने टकेलू होई छे आपनी आध्यात्मिक परम्परा तो आ जन्जटने वस्थवानी ना पड़े छे तमारो पुत्र सपूत हशे तो पोतानू सारीली तेरली येशे येटले एना माटे पिताये दन संचाई करवानी जरूर नथी अने तमारो पुत्र कपूत पाक्षे तो तमारो सगलू रोली नाक्षे तेथी तेना पिताये तेना माटे दन संचाई करवाली आवश्यक्ताज नथी पूत सपूत तो का दन संचाय? पूत कपूत तो गा दन संचाय? आ वात गड़े उतरे तो धनसंचाई नहीं, प्राप्वर्टी नहीं, तेना वारसनी चिंता नहीं, आ मारू बालक इवी कोई जंजट नहीं, अने तो फादर होवानी जरूरत पड़ नहीं अल्बत तो पछी आधिपत्य पड़ नहीं तू ही सागे है तू ही किनारा रूंडता है तो किसका सहारा रूंडता है तो किसका सहारा